तो हम बात करते हैं working capital. सर पंद्रह नंबर का सवाल आएगा इसमें से, नहीं सिर्फ इसमें से कई बार आ जाता है। इसमें दो टॉपिक है, एक है ऑपरेटिंग साइकिल, एक है ऑपरेटिंग साइकिल और एक है एस्टिमेटिंग working capital. सर इसमें से भी क्या पढ़ाओगे पहले? बुक में भी अलग-अलग चैप्टर है, ये अलग चैप्टर है बेसिकली। तो पहले हम ये वाला टॉपिक स्टार्ट करेंगे, फिर ये करेंगे। <coughs> ओके सर, यानी sir today we will be start estimating working capital, estimating working capital. Sir estimating working capital की अगर हम बात करें तो सर एस्टिमेटिंग का मतलब समझो, सर वर्किंग का मतलब समझो, सर पैस कैपिटल का मतलब समझो। तीनों का मतलब समझेंगे तो चैप्टर का थीम ही समझ में आ जाएगा भैया होने क्या वाला है इस चैप्टर के अंदर। तो अगर मैं बात करूँ एस्टिमेटिंग का मतलब होता है अंदाजा, वर्किंग का मतलब काम या कार्य कह लो, कैपिटल का मतलब पैसा। तो बेसिकली बात करें इस चैप्टर में क्या सिखाया जाएगा, और कार्य का मतलब या काम का मतलब है यहां पे हमें कितना पैसा जरूरत होगा हमारे स्टॉक के लिए या पेमेंट करने के लिए क्रेडिटर के लिए, ठीक है ना। ये दो पॉइंट्स मैंने लिख दिए, बाकी और भी हो सकते हैं। तो बेसिकली हमें अंदाजा लगाना होगा साल के स्टार्टिंग में या महीने के स्टार्टिंग में कि हमें कित जो हम काम करेंगे, क्योंकि हमें ये तो पता होगा डेफिनेटली कि हम क्या काम करने वाले हैं, दस हजार यूनिट बनाएंगे, बीस हजार यूनिट बनाएंगे, पता होगा। लेकिन day to day activity, working जो है डे टू डे एक्टिविटी करने के लिए हमें कितने पैसे की जरूरत पड़ेगा, इसे फाइंड करने को बोला जाएगा डे टू डे एक्टिविटी के लिए। और सर working capital का फॉर्मूला ना आपसे कोई बात छुपी हुई नहीं है सर, आपने बहुत पढ़ा हुआ है। working capital का फॉर्मूला होता है करंट एसेट्स माइनस में वही यही, बस यहां हम इसको डिटेलिंग में पढ़ने वाले हैं।
कि एसेट्स के क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं और लाइबिलिटी के क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं। तो सर हमें बेसिकली working capital का मतलब होता है आपको कि करंट एसेट्स माइनस में क्या करते हैं हम, करंट लाइबिलिटी, नेट में पैसा कितना आपको जरूरत पड़ सकता है। और करंट एसेट्स होता है हमारा जो एसेट्स हमारा एक साल के अंदर कैश में कन्वर्ट हो जाए। करंट लाइबिलिटी होता है वो लाइबिलिटी जो कि हमारा with in a one year payment करना पड़ सकता है, ठीक है ना। तो अब हमारा ये सारा करंट है, तो जितना पैसा, जैसे मान लो आपके पास पचास हजार आने वाला है और आपको तीस हजार देना है, और ये पचास हजार मान के चलो आपके पास उधार वाला है और ये तीस हजार भी आपका उधार है, तो अल्टीमेटली देखा जाए ये तो सेटलमेंट हो जाएगा, लेकिन बीस हजार रुपए की और आपको नगद में जरूरत पड़ सकती है। तो what is the working capital? Working capital is day to day activity. Day to day activity का मतलब रोज जो बिजनेस में काम होता है, छोटे मोटे खर्चे, उसके लिए हमें पैसे चाहिए। जिस ऑर्गेनाइजेशन में working capital नहीं है ना, वो ऑर्गेनाइजेशन कोलैप्स कर जाता है। मान लो मेरे पास दस एम्प्लॉई है, हर महीने सैलरी देना है। अगर मेरे पास working capital नहीं है, मुझे लगता है कि दो साल बाद बड़ा सारा पैसा आएगा और मैं एम्प्लॉय को दो तीन महीने सैलरी नहीं दूं, सारे एम्प्लॉय छोड़ के भाग जाएगा। अगर एम्प्लॉय छोड़ के भाग गया तो बिजनेस बचा ही नहीं फिर तो, क्योंकि बिजनेस चलता ही एम्प्लॉय की वजह से है, ठीक है ना। तो <clears throat> अल्टीमेटली जो ये फॉर्मूला है आपका, हमें इसी के ऊपर सारा का सारा फोकस करना है। एस्टिमेटिंग का मतलब ये हमेशा अंदाजा होगा, क्योंकि पैसे की कितनी जरूरत है, काम हो जाने के बाद ये थोड़ी बोलेंगे पैसे की कितनी जरूरत है, भैया इतना पैसा चाहिए फिर तो हमें, ठीक है ना, पहले से हम एक अंदाजा लगाएंगे। तो sir <clears throat> current assets minus current liability, तो बेसिकली इसका सिंपल सा करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी का पहले हम फॉर्मेट देख लेते हैं। एस्टिमेटिंग working capital को शॉर्ट में लिखने जा रहा हूं। सबसे पहले लिख लेते हैं करंट एसेट, करंट एसेट, इसके बाद लिख लेंगे करंट लाइबिलिटी।
चलिए सर, करंट एसेट्स में क्या-क्या हो सकता है ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले स्टॉक जिसे हम बोलेंगे मटेरियल, सबसे पहले स्टॉक जिसे हम बोलेंगे मटेरियल। मटेरियल का मतलब जो आपको स्टॉक की जरूरत है, दैट इज वो भी करंट एसेट्स का पार्ट है। अब हमें समझना होगा सर स्टॉक क्या है। स्टॉक के तीन कैटेगरी हैं बेसिकली। एक होता है रॉ मटेरियल, एक होता है हमारा वर्क इन प्रोग्रेस, एक होता है हमारा फिनिश गुड्स। समझते हैं कि तीनों में क्या-क्या है। जैसे मान लो एक एग्जांपल लेते हैं, चूँकि हम कॉस्टिंग पढ़ के आ चुके हैं तो मुझे थोड़ा समझाना मतलब जल्दी आपको समझ में आएगा, अगर कॉस्टिंग नहीं पढ़ा होता तो दिक्कत होता। अब इसके अंदर देखा जाए, आप मान लीजिए एक बेसिक सा एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे मेरे पास ये पेन है जिससे मैं राइट कर रहा हूं, या फिर मैं घर का एग्जांपल ले लेता हूं। कोई हम नॉर्मल सा वेजिटेबल सब्जी बनाते हैं और आज हम बनाते हैं आलू की सब्जी, ठीक है। अब मैंने क्या करा, पाँच किलो मान लेते हैं पटेटो लिया, पाँच किलो पटेटो लिया मैंने, और भी इसके साथ बहुत सारी चीजें लगेगा। जैसे मान लेते हैं स्पाइसेस मसाला लगने वाला है तो, या ऑयल लगने वाला है, ऑयल ले लेते हैं एग्जाम्पल। दो चीजें हमारे पास रॉ मटेरियल, ठीक है, नमक लगने वाला है, सॉल्ट लगने वाला है, नमक। अब ये ना मेरे पास अगर पड़ा हुआ है, समझना, अगर ये मेरे पास पड़ा हुआ है, पैकेट में पड़ा हुआ है, तो इसको हम बोलेंगे सर ये दैट इज रॉ मटेरियल। ये क्या है हमारा रॉ मटेरियल। अगर मेरे पास पड़ा हुआ है तो ये है रॉ मटेरियल।
लेकिन अब मैंने इसको कट कर दिया, सपोज करो आलू को भी काट दिया मैंने और तेल को भी मैंने बनाने के लिए तैयारी कर ली। तो जैसे ही मैंने आलू कट किया ना और ऑयल को मैंने मान लेते हैं कि गैस पे अगर मैंने डाल दिया यहां पे सपोज करो, तो इसका मतलब सर ये रॉ मटेरियल नहीं हुआ, ये हो गया work in progress. Work in progress का मतलब है सर इसके अंदर वर्क इन प्रोग्रेस में बहुत सारा एफर्ट्स लगा है। एक तो रॉ मटेरियल तो लगा ही लगा है, लेबर यानी आपकी मेहनत जो आप काम कर रहे हो वो मेहनत भी है, दैट इज लेबर, और साथ के साथ ओवरहेड भी लगा है। रॉ मटेरियल में आलू लग गया, लेबर में आपकी मेहनत, ओवरहेड में गैस लग रहा है मान लेते हैं। रॉ मटेरियल जो है ना आपको, अगर आपने एक किलो आलू का सब्जी बनाना है तो रॉ मटेरियल तो लग गया, अब क्या बाद में भी रॉ मटेरियल डालोगे क्या? बनने के बाद भी आलू थोड़ी डाल देंगे, जो डल गया सो डल गया, यूज हो गया। लेकिन आपकी मेहनत अभी यूज नहीं हुई हंड्रेड परसेंट, क्योंकि नाउ आपको कुछ काम अभी करना है, उसको ध्यान रखना है, क्योंकि आपने रॉ मटेरियल डाल दिया तो इसका मतलब बनके तैयार थोड़ी है, उसके ऊपर आपको निगरानी रखनी है, आपकी मेहनत लगेगी। और ओवरहेड भी हंड्रेड परसेंट यूज नहीं हुआ क्योंकि अभी टाइम लगना है बनने में उसके अंदर। तो नॉर्मली जो ये दोनों पॉइंट्स होते हैं ना, अगर मैं बात करूं वर्क इन प्रोग्रेस में तो हमारी तीन चीजें लग जाती है, रॉ मटेरियल लग जाता है, लेबर लग जाता है, ओवरहेड लग जाता है। जनरली आपका रॉ मटेरियल पूरा हंड्रेड परसेंट लग रहा है, लेबर हंड्रेड परसेंट नहीं लग रहा है, लेबर जो लग रहा है ना आपका मात्र पचास परसेंट लग रहा है एवरेज। हम एवरेज ले रहे हैं, ऐसा नहीं कि भाई पचास ही लगा होगा सर, थोड़ा सा बनना रह गया तो वो भी तो वर्क इन प्रोग्रेस है, दस परसेंट बच गया, तो हम एवरेज मान लेंगे कितना है पचास। अगर सवाल कहता कि एट्टी परसेंट लगा है लेबर तो एट्टी मानिए, ट्वेंटी लगाए तो कितना मानेंगे, ट्वेंटी मानेंगे। और सेम ओवरहेड भी कितना परसेंट लगेगा, फिफ्टी परसेंट। यानी यहां से एक पॉइंट आपको समझना होगा, इन केस अगर आपका वर्क इन प्रोग्रेस में कुछ ना बोला जाए तो मटेरियल हंड्रेड परसेंट होगा, लेबर फिफ्टी परसेंट होगा और ओवरहेड भी फिफ्टी परसेंट होगा, ठीक है ना। मटेरियल बस हंड्रेड परसेंट होगा। फिनिश गुड्स का मतलब बस आपको खाना है, तैयार हो गया है, दैट इज फिनिश गुड्स। तो आप मुझे बताइए फिनिश गुड्स में क्या क्या लगा होगा? इसमें भी तीनों चीज लगा होगा, रॉ मटेरियल भी लगा होगा, लेबर भी लगा होगा और ओवरहेड भी लगा होगा, लेकिन ये तो हंड्रेड परसेंट। बताओ अब फिनिश गुड्स हो गया तो लेबर कितना लग चुका होगा और ओवरहेड कितना लग चुका होगा?
हंड्रेड परसेंट। यानी किसी चीज को, स्टॉक को तीन कैटेगरी में रखा गया है, एक वर्क इन प्रोग्रेस के अंदर, एक फिनिश प्रोडक्ट के अंदर, एक रॉ मटेरियल। तो रॉ मटेरियल में तो भैया सिर्फ मटेरियल होने वाला है, तो यहाँ पे जो मैंने वर्क इन प्रोग्रेस लिखा है ना, दैट इज रॉ मटेरियल। तो सर मटेरियल सिर्फ यही होगा? नहीं जी नहीं, एक होगा हमारा वर्क इन प्रोग्रेस भी। सर वर्क इन प्रोग्रेस कैसे निकालेंगे? इसके अंदर कंपोनेंट्स होंगे ना, मटेरियल होगा, लेबर होगा और ओवरहेड होगा। इन सभी को जोड़ेंगे तब जाके आएगा हमारा वर्क इन प्रोग्रेस का अमाउंट। सर ये हमेशा, ये हमेशा एवरेज के बेसिस पे, और ये हमेशा सर ओवरहेड क्या होता है? Sir overhead is a expense. इसके अंदर रेंट भी होगा, सैलरी भी होगा, वेजेस भी होगा, सारे खर्चे को हम एक नाम दे देते हैं अकाउंट्स के अंदर ओवरहेड, जो कि कॉस्टिंग में जिन बच्चों ने पढ़ा है उनको पता होगा। बस कैटेगराइज कर देते थे factory overhead, admin overhead, selling overhead. तो क्या आप याद करो ओवरहेड में डेप्रीशिएशन होता था या नहीं होता था? बिल्कुल होता था। डेप्रीशिएशन ऑन मशीनरी आप फैक्ट्री ओवरहेड में डालते थे। आप समझो अगर आपको डेप्रीशिएशन की बात करें तो अगर डेप्रीशिएशन इज ऑल्सो ओवरहेड, तो मुझे बताइए क्या डेप्रीशिएशन में भी हमें पैसे की जरूरत करनी पड़ेगी? क्योंकि डेप्रीशिएशन तो एसेट्स पे लगता है और ये कौन सा आइटम होता है? नॉन कैश आइटम। तो जब कभी भी आपको ओवरहेड देगा और बोलेगा इसमें डेप्रीशिएशन जुड़ा हुआ है तो उसको हटा के लेके चलना है, क्योंकि डेप्रीशिएशन के लिए हमें पैसे की जरूरत नहीं पड़ती। यानी सर यहाँ जो ओवरहेड मैंने लिखा है वो कौन सा होगा? लेस डेप्रीशिएशन करके लेना है, समझे? चलो ये हो गया। तीसरा स्टॉक कौन सा होता है sir? Finish goods. Sir finish goods में कैसे लोगे आप? अगेन सारी चीजें ले लोगे इसके अंदर। क्या क्या लोगे? मटेरियल, plus labour plus, क्या ओवरहेड के अंदर डेप्रीशिएशन लोगे? सर नहीं, कहीं भी नहीं लेना आपको। अगर क्वेश्चन बोलता है डेप्रीशिएशन को भी कंसीडर करो तो करके दिखा देंगे। ये हमारे जो तीनों पॉइंट्स देख रहे हो ना, ये क्या है, हमारे स्टॉक के ही पार्ट हैं। अब इसके बाद हमारा हो सकता है हमने उधार बेचा हो तो दैट इज डेटर। जो माल बन के तैयार होगा वही बिकेगा ना, तो डेटर भी मैं बात करूँ तो क्या क्या होगा, material plus labour plus overhead, ठीक है। लेकिन प्रॉफिट मत लेना यहाँ पे, क्योंकि सेल करोगे इंक्लूडिंग प्रॉफिट, तो यहाँ पे जो रहेगा वो डिपेंड करेगा सिचुएशन पे, इसमें प्रॉफिट नहीं इंक्लूड करना, एक्सक्लूडिंग प्रॉफिट, ठीक है। और लास्ट में अगर आपके पास कैश का बैलेंस है या बैंक का बैलेंस है तो वो भी यहाँ कंसीडर कर लेंगे। लास्ट में अगर हमारे पास कैश का बैलेंस हो या बैंक का बैलेंस हो वो भी कंसीडर कर लिया जाएगा। अब जैसे ये कंसीडर करने के बाद हमारे पास निकल के आएगा टोटल, और टोटल किसका आएगा निकल के, करंट एसेट्स का। और करंट एसेट्स को टोटल हम पता क्या कहते हैं, एक और नाम से जाना जाता है ये ग्रॉस। अगर हम बात करें तो करंट एसेट्स को हम ग्रॉस working capital भी कहते हैं। एग्जामिनर ने अगर पूछा कि भैया ग्रॉस working capital निकाल के दिखाओ, तो आप सिर्फ करंट एसेट्स टोटल कर देंगे, ठीक है ना। अब हम लाइबिलिटी की बात कर लेते हैं, ये नीचे ही नीचे जाता जा रहा है। अगर हम लाइबिलिटी की बात करें तो लाइबिलिटी में ज्यादा चीजें हैं नहीं। एक होगा जो आपने उधार मटेरियल लिया है, एक आपको लेबर को जो पेमेंट देना है, एक जो ओवरहेड को आपको पेमेंट देना है। तो इसका मतलब ये क्रेडिटर आ जाएगा यहाँ। ओवरहेड मतलब आउटस्टैंडिंग और मटेरियल और सॉरी लेबर और ये भी आउटस्टैंडिंग, बस इतना ही होगा, इसके अंदर ज्यादा नहीं होगा। ये भी हम प्लस कर लेंगे तो ये जो आएगा ये आ जाएगा टोटल लाइबिलिटी का। तो current liability, current liability total.
ये टोटल आ गया, ठीक है। अभी हम सवाल भी देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। अब मान लेते हैं ये पार्ट हमारा ए है और ये पार्ट हमारा बी है। अब निकलेगा नेट working capital. कैसे निकलेगा सर? ए माइनस, ठीक है, नेट working capital. तो हमें करना क्या है, सवाल में सारी चीजें गिवन होगा और उसी के हिसाब से आपको मे बी पॉसिबल है कि आपको एक महीने का working capital बनाना पड़ सकता है, एक हफ्ते का बनाना पड़ सकता है, दस हफ्ते का बनाना पड़ सकता है, पूरे साल का बनाना पड़ सकता है। डिपेंड ऑन सिचुएशन, क्वेश्चन क्या रिक्वायर्ड करता है। तो अगर हम बात करें इसकी, अगर हम बात करें इधर इसकी, तो वर्क इन प्रोग्रेस में तीन चीजें हैं भाई साहब। क्या क्या है? Raw material, labour and overhead. Sir ये कितने परसेंट लगेगा, ये कितने एवरेज, और ये भी एवरेज। सर इसके अंदर भी तीनों कंपोनेंट्स ऐड करोगे, मटेरियल, लेबर और ये सब रहेंगे आपके पूरे पूरे, ये सब रहेंगे आपके पूरे पूरे, करेक्ट। कई बार ना सवाल में कह देता है कि आपको मार्जिन ऑफ सेफ्टी लेके चलना है, मार्जिन भी लेके चलना है, आपको कंटिजेंसी रिजर्व बना के चलना है, मार्जिन बना के चलना है, कुछ एक वर्ड यूज करता है। तो आपका मान लीजिए मार्जिन बोला गया टेन परसेंट आपको मार्जिन लेके चलना है। कितने परसेंट मार्जिन लेना है? तो जो आंसर आया ना उसका आप टेन परसेंट इसमें ऐड कर दोगे, ऐड कर दोगे। यानी किसका सर, जैसे मान लो ये माइनस करने के बाद सौ आया तो दस रुपए और ऐड कर दोगे, फिर आएगा आपका एक्चुअल working capital. ओल्ड रिकॉर्डिंग कब अपलोड होगी? कल से अपलोड होनी चालू हो जाएगी वो।
यहां तक समझ में आया? यानी सर बड़ी सीधी सी बात है, working capital हम करंट एसेट्स फाइंड कर लेंगे, माइनस करंट लाइबिलिटी कर देंगे, working capital आ जाएगा। करंट एसेट्स को ग्रॉस working capital कहा जाता है और इन सबको माइनस करने के बाद नेट working capital भी कहा जाता है। इस चैप्टर में से थ्योरी भी पूछा जाएगा, पहले हम प्रैक्टिकल कवर करेंगे फिर थ्योरी के ऊपर आएंगे इसके अंदर हम, ठीक है ना। अब सर <clears throat> कई बार आपको डेटा, जैसे मान लेते हैं मैंने कहा मटेरियल एनुअल दे दिया और बाकी सारी इंफॉर्मेशन मैंने मंथली दिया, तो आपको सब कुछ मंथली में कन्वर्ट करके निकालना होगा जो ज्यादा फ्रिक्वेंटली दे रखा है। अगर ज्यादातर ईयरली है, एक आइटम मंथली है, तो आपको ईयरली में निकालना होगा। और क्वेश्चन जो बोल दे फिर तो वही करना है, जैसा मर्जी डेटा, ठीक है। तो एक हम क्वेश्चन देखते हैं इसी के ऊपर। पहले यहां तक क्लियर है भैया, टोटल एसेट्स जोड़ लेंगे, एक क्वेश्चन देख लोगे ना तो आपको और क्लियरिटी होगा, फिर मैं उसके अंदर और पॉइंट ऐड ऑन करने वाला हूं। चलिए ये क्वेश्चन देखेंगे। क्या क्वेश्चन विजुअल है हर किसी को बताइए, क्वेश्चन विजुअल है आपके सामने, पढ़ ले क्वेश्चन। कहता है prepare estimating net working capital requirement, zero company का नाम है, द डेटा गिवन। कहता है रॉ मटेरियल सौ रुपए का है, लेबर चालीस रुपए का और ओवरहेड, और ये एक यूनिट की कॉस्ट है। अगर एक यूनिट बनाएंगे तो रॉ मटेरियल सौ रुपए का लग जाएगा, लेबर लग जाएगा चालीस का, अस्सी का ये लग जाएगा। The following information are available, जो हमारे पास एडिशनल इंफॉर्मेशन है। कहता है एक यूनिट बेचेंगे हम कितने का, दो सौ चालीस रुपए का। एक यूनिट हमने दो सौ चालीस रुपए का बेचना है। आगे कहता है सर लेवल ऑफ एक्टिविटी, हम पूरे साल में इतने यूनिट का काम करने वाले हैं। और आगे आप डेटा जो देखोगे वो कुछ वीक्स में गिवन है। कहता है रॉ मटेरियल ना हमें स्टॉक के अंदर चार हफ्तों का रखना है रॉ मटेरियल। तो भैया अगर आप चार हफ्तों का रॉ मटेरियल रखेंगे तो उतनी working capital चाहिए, यानी जितना स्टॉक आप होल्ड करेंगे उतनी तो working capital चाहिए आप।
कहता है रॉ मटेरियल इन स्टॉक के बाद कहता है work in progress assume 100% stage पे कंप्लीशन मटेरियल होगा and 50% लेबर एंड ओवरहेड। अगर ये लाइन नहीं भी कहता तो हमने सीख लिया था कि भैया वर्क इन प्रोग्रेस के अंदर मटेरियल तो 100% होता है और जो लेबर होता है वो 50% ही रहेगा और ओवरहेड भी। सर इसको 2 हफ्ते लग जाते हैं, इसके लिए 2 हफ्ते का पैसा इंतजाम करना है। फिनिश गुड्स के लिए 4 हफ्ते लग जाते हैं। Credit allowed to supplier, supplier by supplier, creditor की बात चल रही है, लाइबिलिटी के लिए 4 हफ्ते हैं और डेटर को हम देते हैं 8 हफ्ते। Lag in payment, lag in payment का मतलब आउटस्टैंडिंग, लैग इन पेमेंट मतलब आउटस्टैंडिंग, पेमेंट ऑफ वेजेस, तो कहता है 1 एंड वन एंड हाफ यानी 1.5 हफ्ते की बात चल रही है। ओवरहेड के बारे में कुछ नहीं बोला। कैश और बैंक में हमारे पास बैलेंस अवेलेबल है। अज्यूम दैट प्रोडक्शन आपका सस्टेन्ड ड्यूरिंग 52 वीक ऑफ द ईयर, हफ्ते में 50, 52 वीक है महीने साल में, और उसी के अकॉर्डिंग कराया जाए, ठीक है। तो अगर हम देखें इसको, सारी चीजों को हमने एक बार समझ लिया, इसी को हम क्या करेंगे सर, जो फॉर्मेट सीखा है उस फॉर्मेट में कर देते हैं। सर 15 मार्क्स के क्वेश्चन है और मैं ज्यादा से ज्यादा मैं बिलीव पता है किसमें करता हूं कि बच्चों को ना कॉन्सेप्ट पूरा समझा दो और उसके बाद सीधा सीधा एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस करा दो, तो बच्चे के ना क्वेश्चंस खत्म हो जाते हैं लगभग कि सर ऐसा पेपर में आएगा क्या, ये आया हुआ क्वेश्चन है एग्जाम में। चलिए सर पहला ए पार्ट ले लेंगे, करंट एसेट्स। ध्यान दीजिएगा मैं वर्किंग नोट भी ना इसी के अंदर कर दूंगा सो that आपको क्लियरली समझ में आ जाए। करंट एसेट्स में सबसे पहले मटेरियल, सर मटेरियल का इंतजाम जो करना है ना हमें, वो करना है 4 हफ्तों का। तो साल का जो कंजम्पशन है 1,04,000 है। इसको डिवाइड अगर 52 से कर दे तो ये कितने टाइम का आ गया, एक हफ्ते का। इंतजाम कितने हफ्ते का करना है हमें, 4 हफ्ते का। ये तो आ गया यूनिट, ठीक है, और एक यूनिट कितने का है, या फिर आप इसको ऐसे कर सकते हैं, एक लाख चार हजार है, इसको पहले ही डिवाइड कर लीजिए 52 से इजी हो जाएगा थोड़ा। तो क्या आ जाता है 52 से डिवाइड करने के बाद? हाँ, 52 से डिवाइड करेंगे तो कम होना चाहिए। नहीं, इसका बताओ क्या आ रहा है? ये आपने बताया आठ लाख, ये 2000, यानी 2000 यूनिट हमें जरूरत पड़ेगी एक हफ्ते में। तो सिंपल कर सकते थे 2000 और चार हफ्ते इंटू सौ, तब भी यही आएगा। अगला पॉइंट होगा सर डब्ल्यू I P. W I P में क्या क्या लगेगा? मटेरियल, लेबर। सवाल कहता है ये दो हफ्ते में कामकाज चलेगा, कितने टाइम में? दो हफ्ते में। तो अगर टू वीक में चलेगा तो 2000 वन वीक का है आपका, तो मैं इसको ऐसे कर सकता हूं 2000 इंटू में टू और सौ रुपए, दैट इज कितना आ जाएगा? चार, चार लाख आ जाएगा। लेबर भी 2000, दो हफ्ते के लिए 4000 यूनिट पे काम, और लेबर की जो कॉस्ट है वो है 40, लेकिन सर 40 तो नहीं आएगी यहां, 50% लेंगे ना, तो कितना आ गया ये 80,000। आप कैलकुलेट करते जाइएगा। ओवरहेड भी देखें तो 2000, दो हफ्ते, सभी दो हफ्ते रहेंगे, और कितने का है 80, लेकिन इसका भी क्या लेंगे 50%। टोटल कर लीजिए एक बार आप। थर्ड पॉइंट है फिनिश गुड्स। फिनिश गुड्स 6 लाख। और साहब मैंने फिनिश गुड्स में आपको क्या बताया था? फिनिश गुड्स में बताया था कि सब कुछ 100% होगा, और फिनिश गुड्स के लिए सवाल खुद कह रहा है कि भैया 4 हफ्ते आपको स्टॉक संभाल के रखने होंगे। तो फिनिश गुड्स का अगर मैं निकालूं यहां पे तो कैसे निकलेगा सर? फिनिश गुड्स में सर 2000 यूनिट है एक हफ्ते का, हमें कितने हफ्ते का संभालना है? 4 हफ्ते का। और अगर मैं रेट की बात करूं तो सर रेट क्या आएगा? रेट सबको ले लेंगे 100%, तो मैं सबको अलग-अलग करूं कि मटेरियल, लेबर, ओवरहेड, इससे बेहतर है मैं डायरेक्टली 220 रुपए ले लेता हूं। दे रखा है 220, फिनिश गुड्स हमेशा कॉस्ट प्राइस पे होगा, ठीक है ना, हमेशा किस पे लेंगे सर? सेलिंग प्राइस बस ऐसा ही है, इसका तो कोई वैल्यू नहीं रहती क्वेश्चन, क्योंकि हमें सेलिंग प्राइस पे नहीं पैसे की जरूरत है, कॉस्ट प्राइस पे पैसे की जरूरत है, समझे बात? तो अगर यहां टोटल करते हैं दो हजार इंटू चार और ये, तो क्या आता है, कितने? इसके बाद अब आ जाएगा हमारा कौन सा डेटर, क्या आ जाएगा डेटर। डेटर की भी अगर हम बात करें तो सर दो हज़ार यूनिट, अब चेक करेंगे कि हम कितने दिन का उधार देने के लिए तैयार हैं, तो क्रेडिट अलाउड टू डेटर कहता है सवाल में कितने हफ्ते, इंटू आठ, और सामान सेलिंग प्राइस पे नहीं लेना, हमेशा कॉस्ट पे लेना है, डेटर भी है तो डेटर हमें कॉस्ट का इंतजाम करना है, तो डेट is हमारा टू ट्वेंटी। लेकिन सर डेटर तो सेलिंग प्राइस पे बनता है, लेकिन हम यहाँ पे कॉस्ट पे कंसीडर करेंगे ऑलवेज, जब क्वेश्चन कहेगा सेलिंग प्राइस पे करो तभी करना है। पैंतीस लाख। इसके बाद कैश, सवाल में खुद ही कह रहा था cash. Now gross working capital आ गया, ग्रॉस working capital, इन सबको जोड़ देंगे, ग्रॉस working capital आ जाएगा। फिर हमें क्या देखना है sir, current liability
Six seven four five triple
six seven four five ये आ गया, ठीक है। अब क्या देखना है, current liability, current liability sir current liability में क्या क्या आएगा, पहले मटेरियल। अब हमें सप्लायर कितने टाइम का अलाउड कर रहा है सर, चार हफ्ते, तो सर मटेरियल कितने लगेंगे, दो हजार यूनिट, चार हफ्ते का सौ रुपए, आठ लाख। अब lag payment in wages, sir overhead कोई आउटस्टैंडिंग रहा ही नहीं है, वेजेस, तो वेजेस का कहता है आपका डेढ़ हफ्ता है, ऐसे लिखा हुआ है वन वन बाई टू, तो इसको डेढ़ हफ्ता बोलो या वन पॉइंट फाइव भी बोल सकते हो, ठीक है। तो दो हजार इंटू में वन पॉइंट फाइव, और जो हमारा वेजेस है वो कितने का है, चालीस रुपए का, बताइए That is current liability sir नौ लाख। अब हमें working capital निकालना है और कौन सा working capital होता है? नेट working capital. अब हमें निकालना है नेट working capital. तो क्या कर दें, ए माइनस में बी, आप बी इसका नाम बोल रहे हो और ए इसका नाम बोल रहे हो, ठीक है। ए के टोटल में से बी को माइनस कर देंगे, तो आप जब माइनस करेंगे सड़सठ लाख पैंतालीस हजार में से नौ लाख बीस हजार, तो क्या आता है? फिफ्टी,
एट लाख
फिफ्टी एट लाख। तो ये सवाल आप करोगे तो आपको पंद्रह नंबर मिल जाएंगे। देखिए, देखो बुक की पीडीएफ अवेलेबल नहीं होती, बुक आपको बाय करना पड़ेगा। मैं जो क्वेश्चंस कराऊंगा वो मैं टाइप करवाता हूं, तो वो मैं वैसे नोट्स पे दे ही रहा हूं।
समझाने कि जैसे मटेरियल लेबर फिफ्टी परसेंट लेता है तो आपने पूरा टोटल कैसे जोड़ दिया?
ये फिफ्टी तो लिया,
हाँ तो नीचे फिनिश
आपके वर्क इन प्रोग्रेस में तो तीन कंपोनेंट्स लग रहे होंगे ना, तो वर्क इन प्रोग्रेस तो इतना पैसा फंसेगा हमारा, जिसमें मटेरियल में फंस जाएगा चार लाख जो कि लग गया, और लेबर में फंसने वाला ज्यादा था लेकिन हम एवरेज लेंगे तो अस्सी हजार, और ओवरहेड में एक साठ, तो सबको जोड़ के working capital हमारे दो हफ्ते में छह लाख चालीस हजार रुपए चाहिए ही चाहिए, जो कि मशीन पाइपलाइन में चलता रहता है वो।
हंड्रेड परसेंट कैसे
अब माल तैयार हो गया तो अब लेबर उसमें कौन सा मेहनत करेगा। इस क्वेश्चन में किसी को डाउट? सेलिंग प्राइस का रोल क्या है? कई बार आपको क्वेश्चन में सेलिंग प्राइस के बेस पे कह देता है कि सेलिंग प्राइस का टेन परसेंट रॉ मटेरियल है, ट्वेंटी परसेंट लेबर है, तो उसके काम आएगा। बाकी अगर बोला जाए आपको कि आप निकालिए working capital और आपको डेटर जो कंसीडर करना है वो सेलिंग प्राइस पे कंसीडर करना है, सवाल खुद कहेगा, तो बस डेटर जहां हमने दो सौ बीस लिया उसको दो सौ चालीस से मल्टीप्लाई करके निकालेंगे, बस ये रूल रहेगा हमारा। अगर सपोज करो मैं यहां लिख देता, बताना मुझे, यहां पे मैं लिख देता डेप्रीशिएशन दस रुपए, तो जो ओवरहेड मैंने यहां अस्सी लिया है ना, तो वो सत्तर लेके करते हैं हम बस, ठीक है ना। एग्जाम के अंदर पॉपुलर क्वेश्चन रहता है, वो डाल देते हैं डेप्रीशिएशन को।
हाँ मैं क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए अभी मैं कुछ दिनों तक पीडीएफ दे दूंगा। समझ में आया हर किसी बच्चे को? किसी का डाउट है तो बताइए इसमें, नहीं तो हम आगे बढ़ें। किसी का डाउट है इसमें? क्लियर? तो आप देखेंगे जो हमने working capital का फॉर्मेट बनाया एज इट इज वहां पे चले। और ये कौन सा working capital है सर? एस्टिमेटिंग working capital. इतने पैसे की जरूरत पड़ सकती है हमें पूरे साल के दौरान रखना। मतलब क्या है सर इसका? इतने पैसे आपको रखने ही रखने हैं। अगर इतने पैसे नहीं रखोगे ना तो आपका कुछ ना कुछ लॉस होगा, किसी का पेमेंट डिले होगा, किसी का कुछ होगा। एनी टाइम इतने पैसे होने चाहिए।